हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? बहुत अच्छे होंगे। हम पढ़ रहे थे discount, उसी को आगे आज क्लास में बढ़ाते हुए आज का क्वेश्चन करते हैं बेटा। पहला क्वेश्चन जो आपका देखिएगा, पहला क्वेश्चन जो आपका क्वेश्चन कहता है निकासी बिक्री में बेटा एक साड़ी जिसका अंकित मूल्य दस हजार चार सौ नब्बे रुपये था, अब वह चार हजार नौ सौ इकतालीस रुपये में बेची जाती है, तो साड़ी का पर छूट प्रतिशत ज्ञात करिए बेटा। तो एक साड़ी थी, उसका मार्क प्राइस कितना था बेटा? एक मार्क प्राइस कितना? Ten thousand four hundred ninety is now the sold by nine thousand four hundred forty one बेटा। What is the discount percentage on sari बेटा? तो आपसे साड़ी पर discount पूछा गया है, तो आप बताइए एमआरपी कितना था बेटा उसका? एमआरपी जो था बेटा दस हजार चार सौ नब्बे रुपये था। आगे कहता है बेटा वो बेची कितने में जाती है, सेलिंग प्राइस कितने का था बेटा उसका, क्योंकि छूट के साथ एक discount दिया जाता है बेटा, बेचने पर एक discount दिया जाता है चार हजार, देखिए नौ हजार चार सौ इकतालीस की बेची जाती है, तो आप बताओ छूट कितने की होगी? इसमें नौ आएगा और यहाँ कितना आएगा बेटा आठ, आठ में चार, चार आएगा और यहाँ जीरो आएगा और यहाँ एक आएगा। इसका मतलब हम कह सकते हैं रुपए में छूट कितने की है बेटा, दस सॉरी एक हजार उनचास की। अब छूट किस पर दी जाती है बेटा, आप पता है एमआरपी पर, तो ये क्या है बेटा छूट है, और छूट दी जाती है एमआरपी पर। तो एमआरपी इसकी साफ साफ आपको दिखा है दस हजार चार सौ नब्बे रुपये और गुणा परसेंटेज, तो छूट परसेंटेज निकल जाएगी बेटा, तो जीरो से एक जीरो काट देंगे बेटा और इस वैल्यू से ये प्रॉपर कटेगी, तो आप कहेंगे छूट परसेंटेज कितना था टेन परसेंट, और यही आपका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, जोन ने एक अंकित मूल्य पर पच्चीस परसेंट छूट पर एक लैपटॉप खरीदा। यदि उसने लैपटॉप के लिए अट्ठाईस हजार चार सौ तिहत्तर रुपये का भुगतान किया तो उसका अंकित मूल्य ज्ञात करिए। तो जोन जो bought a laptop twenty five percent discount on is the mark price, he is the paid देखिए twenty eight thousand four hundred seventy three बेटा। अब laptop what was it the mark price, तो जोन ने खरीदा, दुकानदार ने बेचा, तो आप कहेंगे दुकानदार के लिए क्या था बेटा, एक वस्तु एमआरपी एक सेट कर रखी थी। अब देखिए उस पर कितना छूट दिया बेटा, पच्चीस परसेंट का। तो हमने कहा छूट किस पे दी जाती है, और छूट देने के बाद वस्तु बिक जाती है, तो दुकानदार के हिसाब से बिकी है, किसी व्यक्ति के हिसाब से वो खरीदी गई है। तो यहाँ खरीदी किसने है, जोन ने, मगर वही दुकानदार के लिए क्या होगा, सेलिंग प्राइस होगा। तो आप बताइए कब discount देने के बाद कितने परसेंट का, पच्चीस परसेंट का, तो पच्चीस परसेंट को हम क्या लिख सकते हैं, चार। यदि देखिएगा एमआरपी कितनी हो, चार हो, तो वो कितने की बिकेगी बेटा, तीन की। मगर मेरे हिसाब से तीन की नहीं बिकी, बिकी कितनी है, जोन ने कितने में खरीदी है, तीन की बेटा, और बिकी कितनी है बेटा, अट्ठाईस हजार चार सौ तिहत्तर। अब तीन से भाग कर देंगे बेटा तो एक की वैल्यू क्या आएगी? तीन नम सत्ताईस होता है और तीन चौक कितना होगा बेटा? बारह होगा। तीन चौक बारह है बेटा। अब बचा कितना बेटा? दो। तीन नम फिर सत्ताईस और तीन ही ना तीन। तो एक की वैल्यू कितनी आई बेटा? नौ हज़ार चार सौ इक्यानवे। तो आप कहेंगे, आपसे पूछा क्या है? एमआरपी पूछा है। तो एमआरपी के लिए चार से गुणा कर देंगे तो आप क्या आया था? नौ हज़ार चार सौ इक्यानवे। तो चार से गुणा करिए, चार एक ना चार। अब देखिए, चार नम छत्तीस होता है और चार चौक सोलह, और सोलह में तीन जोड़ेंगे नौ हो जाएगा। अब यहाँ देखिएगा, अब मैं आपसे कहूँ छत्तीस और एक सैंतीस हो जाएगा बेटा। इसका मतलब जो लैपटॉप था वो कितने का हज़ार था? सैंतीस हज़ार नौ सौ चौंसठ, सैंतीस हज़ार नौ सौ चौंसठ। ये करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? एक कार को 10 परसेंट, बारह परसेंट, पंद्रह परसेंट और 20 परसेंट की चार क्रमिक छूट पर बेचा जाता है। तो अब एक बात बताओ 10 परसेंट को हम तोड़ सकते हैं और 12 परसेंट को भी हम रेशियो बना सकते हैं और 15 परसेंट को भी हम रेशियो बना सकते हैं और 20 परसेंट को हम रेशियो बना सकते हैं। तो देखिए ये क्या है? discount है। तो discount का रेशियो कितना आएगा इसका? वन बाई टेन। और इसका कितना आएगा बेटा? चार से काट दिए, चार तिया बारह होता है, नीचे पच्चीस हो जाएगा। सो इधर बेटा कितना आएगा? पाँच। देखिए इसका पाँच तिया पंद्रह और नीचे बीस आ जाएगा, क्योंकि परसेंटेज हटेगा नीचे सौ आएगा। और इसी प्रकार से यहाँ कितना आ जाएगा बेटा? एक बटा पाँच आ जाएगा। तो ये discount दिए गए बेटा। तो discount किस पर दिया जाता है? एमआरपी पर। तो दस का वस्तु कितने में बेटा? एक की छूट में। तो ये क्या है बेटा? एमआरपी है। क्या है बेटा ये? एमआरपी है। और ये क्या उसका? सेलिंग प्राइस है। तो आप बताइए पच्चीस की वस्तु कितने की छूट पर? तीन की। तो बाईस में बिकी होगी। अब एक बात बताओ, यहाँ पर बेटा बीस की वस्तु तीन की छूट पर तो कितने की बिकी होगी? सत्रह की। और यहाँ पाँच की वस्तु कितने की? चार की। तो आप क्रॉस में काट भी सकते हैं यदि कटता है। चार से काट दीजिएगा, पाँच बार कट जाएगा। अब एक बात बताओ, फिर और कटता है इसे भी? दो से काट दो, यहाँ कितनी बार कट जाएगा? पाँच बार, क्योंकि दो से इधर कट जाएगा। अब मैं आपसे कहूँ, देखिए यहाँ कितना लिखा है? पाँच पंजे पच्चीस पच्चीस ये हो रहा और पच्चीस ये है और पाँच ये है। तो हम इनकी गुणा करें तो एमआरपी जो टोटल आएगा बेटा, एमआरपी बेटा, तो आप बताइए पाँच पंजे पच्चीस, पच्चीस पच्चीस एम छः सौ पच्चीस, और छः सौ पच्चीस में हम गुणा किससे कर रहे हैं? पाँच की। तो पाँच पंजे पच्चीस, पाँच दूनी दस, दो बारह होता है, तीस और एक इकतीस। तो टोटल एमआरपी कितनी आएगी? इकतीस पच्चीस बेटा। इसी प्रकार से इधर गुणा करेंगे तो आप बताइएगा ग्यारह नंबर कितना होता है? सॉरी सत्रह नंबर एक सौ तिरपन होता है, कितना होता है? एक सौ तिरपन गुणा ग्यारह कर दें तो ग्यारह तिया तैंतीस होगा। अब ग्यारह सत, देखिए ग्यारह पंजे पचपन, पचपन में हम कितना जोड़े बेटा? तीन, तो बेटा अट्ठावन हो जाएगा। और फिर पाँच और पाँच ग्यारह का ना ग्यारह, और ग्यारह में हम जोड़ेंगे बेटा पाँच तो सोलह हो जाएगा। इसका मतलब जो वस्तु मेरे हिसाब से कितने की है बेटा?
जो मेरे हिसाब से कितने की है बेटा यहाँ पर? इकतीस इकतीस पच्चीस की है वह सोलह सौ तिरासी की बिकती है, और वहाँ कितने की बिकी है? साफ साफ दिखाई देता है। यहाँ जो बिकी है एक लाख अड़सठ हज़ार तीन सौ की बिकी है। तो अब एक बात बताओ, इससे हम इसको पूर्णतः डिवाइड कर दें तो एक की वैल्यू कितनी आएगी बेटा? सौ आएगी। तो आप कह सकते हैं इधर भी कितनी आ जाएगी बेटा? इकतीस पच्चीस में गुणा सौ की करेंगे तो एक तीन लाख बारह हज़ार पाँच सौ रुपये की वो बिक जाएगी। तो तीन लाख बारह हज़ार पाँच सौ ये करेक्ट आंसर आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? वो कहता है एक दर्जन पुस्तकें बेटा जिसका भाव एक सौ बीस रुपये है बेटा। तो आप कहेंगे दर्जन में कितने होते हैं? बारह होती हैं। तो बारह पुस्तकें बेटा, बारह पुस्तकें जिनका एमआरपी जो था, एमआरपी जो था बेटा वो कितना है? एक सौ बीस रुपये है। कितना है? एक सौ बीस रुपये है। तो बारह पुस्तकें एक सौ बीस रुपये की उपलब्ध है, मगर discount दिया जाता है। तो discount कितने परसेंट का? तो एक पुस्तक का निकाल लो। तो एक पुस्तक जो है बेटा, एक पुस्तक कितने की पड़ेगी? दस रुपए की एमआरपी पे। तो एक पुस्तक है कितने रुपए की बेटा? एमआरपी की जब तो बारह एक सौ बीस की होंगी, बट discount दिया जाता है कितना बेटा? पंद्रह परसेंट। इसका मतलब इस वैल्यू का यदि ये बेचना चाहते हो, ये तो एमआरपी था, तो बेचने वाला रेट क्या है? पंद्रह परसेंट का discount है। तो आप बताइए पंद्रह परसेंट का discount देंगे तो दस पर कितना परसेंट लेंगे? पिचासी, और पिचासी बटे सौ। अब देखिएगा जीरो से जीरो कट जाएगा, तो अभी सब पाँच से काट दीजिएगा, ऊपर क्या आएगा? सत्रह बटे दो। तो ये सत्रह बटे दो क्या है? एक पुस्तक का, एक पुस्तक का क्या बेटा सेलिंग प्राइस कितने रुपए है? सत्रह बटे दो रुपये। यदि मैं इस दो रुपये को इधर ले आऊँ तो आप कहेंगे दो पुस्तक कितने की बिक रही है बेटा? तो दो पुस्तक जो बिकती हैं बेटा discount देने के बाद सत्रह रुपए की, मगर बेटा वो सत्रह की कहता है तो दो पुस्तक होती है, मगर उसने कहा कितने रुपए की बेटा? इक्यावन रुपए की। तो तीन से गुणा इधर कर दीजिएगा और तीन से गुणा इधर कर दीजिएगा, तो यहाँ तीन दूनी छः, तो छः पुस्तक वह व्यक्ति कितने रुपए में खरीद सकता है? इक्यावन रुपए में। यही पूछा है इक्यावन रुपए में कितनी पुस्तकें, तो छह पुस्तकें। अगले क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं बेटा। क्वेश्चन अगला क्या कहता है, ध्यान से सुनना है बेटा। सवाल आगे क्या कहा, एक दुकानदार एक बोतल पर पंद्रह परसेंट और पैंतीस परसेंट की छूट देता है, यदि बोतल का बिक्री मूल्य कितने रुपए है बेटा? पंद्रह सौ सैंतालीस रुपए है, तो उस बोतल का अंकित मूल्य ज्ञात करिए। तो आप मुझे बताइए बोतल पर एमआरपी पर कितने की छूट है बेटा? तो एमआरपी पर दो छूट है बेटा, कितने कितने की? पंद्रह परसेंट की और एक छूट है पैंतीस परसेंट की। तो अब बताइए पंद्रह परसेंट को हम क्या लिख सकते हैं? तीन बटे, क्योंकि पाँच चार बीस आ जाएगा नीचे, और यहाँ कितना आएगा बेटा? सात, और नीचे बेटा पाँच से काटा है तो नीचे भी बीस आ जाएगा। तो अब बताइए यदि एमआरपी कितना है बेटा उसका, एमआरपी बेटा। तो एमआरपी पर दो छूट है बेटा, तो बीस वाली वस्तु कितने की बिकी है? तीन की छूट पर, तो सत्रह की। तो ये क्या हो गया उसका? सेलिंग प्राइस हो गया बेटा। फिर बीस वाली वस्तु कितने की बिकी है बेटा? सात कम की, तो तेरह की बिकी है। तो आप बताइए दोनों की गुणा करें हम, बताइए तो यहाँ करेंगे चार सौ रुपये, और यहाँ कितने का आएगा? तो सत्रह का पहाड़ा याद है, सत्रह तिया कितना होता है? इक्यावन होता है, बचा पाँच, और सत्रह का ना सत्रह, सत्रह और पाँच कितना होता है? बाईस होता है। इसका मतलब ये कह सकते हैं यदि वस्तु कितने की थी बेटा, चार सौ रुपये उस पर लिखा था, तो discount देने के बाद वह दो सौ इक्कीस रुपये की हो जाएगी। मगर आपके सवाल में कितने की बिकी है बेटा? पंद्रह सौ सैंतालीस की। तो आप कहेंगे इक्कीस, दो सौ इक्कीस को पंद्रह सौ सैंतालीस के बराबर रख देंगे बेटा। अब इसको थोड़ा सा भाग करना है बेटा, आप बताइए कितनी बार जाएगा? सात बार। तो ये वैल्यू प्रॉपर कटेगी कितनी बार बेटा? इससे सात बार। जब वैल्यू ये सात बार कट जाएगी तो इसका मान कितना आ जाएगा बेटा? अट्ठाईस सौ रुपये। यही क्या हो जाएगा? एमआरपी हो जाएगा। और यही आपसे पूछा गया था, तो इसका आंसर करेक्ट कितना हो जाएगा? अट्ठाईस सौ रुपये हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? एक डीलर एक वस्तु को उसके अंकित मूल्य पर 25% छूट पर बेचकर 20% लाभ प्राप्त करता है। यदि वस्तु के क्रय मूल्य में 15% की कमी की जाती तो उस, उसी अंकित मूल्य पर अब कितने परसेंट छूट प्रतिशत देना चाहिए ताकि लाभ समान रहे, समान प्रतिशत में रहे। तो पहले सवाल को, सवाल को रीड करिए बेटा। एक डीलर है, एक वस्तु के अंकित मूल्य पर 25% की छूट देता है, तो अंकित मूल्य पर कितना छूट देगा? एमआरपी जो है बेटा, एमआरपी पर 25% की क्या देता है बेटा? छूट देता है। फिर भी उसे लाभ होता है, तो लाभ किस पर होता है बेटा? सीपी पर होता है। कितने परसेंट का लाभ होता है बेटा? प्रॉफिट कितना है बेटा उसका? प्रॉफिट जो है वो कितने परसेंट का है? 20% का प्रॉफिट है बेटा। तो आगे कहता है, देखिए पहले हम मान लीजिएगा उसका सीपी कितना था, वस्तु कितने की खरीदी थी दुकानदार ने? सौ रुपए की, और सौ पर कितने का लाभ होता है दुकानदार को बेटा? 120 का। तो दुकानदार के हिसाब से वह वस्तु कितने की बिकी होगी बेटा? 120 की। और बिकने के पीछे रीजन था कि छूट देकर बिकनी चाहिए, तो उसके लिए एमआरपी भी होना चाहिए बेटा। तो एमआरपी कितना है बेटा? तो एमआरपी निकालने के लिए इसका रेशियो हम लिख सकते हैं एक बटा चार। तो चार की वस्तु तीन में बेचेगा तभी बेटा कितने परसेंट का discount कहलाएगा? पच्चीस परसेंट का। तो तीन बराबर कितने का रख दिया बेटा? 120 के। तो एक का मान क्या आ गया बेटा? चार। तो हम कह सकते हैं तो चार की वैल्यू कितनी होगी? 160। तो आपने आपने प्रॉपर हर वैल्यू निकाल ली। दुकानदार के हिसाब से, दुकानदार के हिसाब से वस्तु कितने की थी? सौ की। और discount कितना? बीस परसेंट का। तो बिका कितना? 120 का। और छूट के साथ बिका तो अंकित मूल्य कितना था, एमआरपी कितना था बेटा? एक सौ साठ रुपये। आगे कहता है बेटा, सवाल में कहता है, तो कहता है उस, देखिए तो उसे अंकित मूल्य पर कितना छूट देना चाहिए ताकि पहले देखिएगा कितना परसेंट था बेटा, लाभ कितना कमाना चाहता है, यदि वस्तु के क्रय मूल्य में कितने की कमी कर दे बेटा। वही व्यक्ति अब ये कहना चाहता है जितने की वस्तु उसने खरीदी है यदि वह कितने रुपए कम की प्राप्त होती, देखिए पंद्रह परसेंट कम की प्राप्त होती बेटा, तो इसका मतलब उस वस्तु का सीपी कितना हो रहा है बेटा? पिचासी, क्योंकि सौ पर पंद्रह परसेंट पिचासी हो जाएगा। लाभ प्रतिशत वही रहना चाहिए बेटा, लाभ प्रतिशत उसका कहता है लाभ समान रहना चाहिए बेटा। तो अब लाभ समान रहना रहना चाहिए तो लाभ कितने का है? बीस परसेंट का। तो इस पर भी अब भी प्रॉफिट कितने का होगा बेटा? प्रॉफिट जो होगा बेटा बीस परसेंट का। तो आप जानते हैं बीस परसेंट का रेशियो कितना है? वन अपॉन फाइव। तो फाइव की वस्तु है तो कितने की बिकनी चाहिए अब बेटा? सिक्स की। अब फाइव देखिए इससे इसको काटेंगे तो एक की वैल्यू कितनी आएगी बेटा? सत्रह। और सत्रह छक्का कितना होता है? एक सौ दो होता है। इसका मतलब वह वस्तु अब कितने की बिकनी चाहिए? एक सौ दो की। और एमआरपी आज भी उतनी है बेटा, एमआरपी में बदलाव नहीं हुआ है। एमआरपी उसकी अब भी कितनी रखी है? एक सौ साठ की। तो वो कहता है एक सौ साठ की वस्तु एक सौ दो में बेचनी है तो कितने परसेंट का उसे discount देना चाहिए? तो आपको साफ साफ दिखाई देता है एक सौ साठ की वस्तु एक सौ दो में बेचनी है तो discount कितने का है बेटा? तो discount आप घटा लेंगे तो देखिए कितना आएगा, अट्ठावन रुपए का। अट्ठावन का रुपए का discount आएगा कितने के अनुसार? एक सौ साठ और गुणा सौ बेटा। अब जीरो से देखिए एक जीरो काट सकते हैं। अब देखिए मैं आपसे कहूँ यहाँ से कितना है बेटा, दो से भाग कर लो, तो आप दो से भाग कर लो या डायरेक्ट भाग कर लो, दो से भाग कर लो आठ आएगा और यहाँ कितना आएगा बेटा आपका, दो दो नहीं देखिएगा दो दो नहीं चार होता है और यहाँ कितना आएगा दो नंबर अट्ठारह। तो आप कह सकते हैं ऊपर वैल्यू कितनी आई बेटा दो सौ नब्बे और नीचे कितना है आठ आया। तो आप बताओ आठ तिया कितना होता है, चौबीस होता है। अब चौबीस में बेटा बचा पाँच, तो आप बताओ पाँच है आठ छंग, देखिए मैंने कहा आठ छंग अड़तालीस होता है बेटा, क्योंकि अड़तालीस बचा दो तो आठ दो नहीं सोलह होता है बेटा, तो अड़तीस दशमलव आपको समथिंग आना चाहिए बेटा। देखिए काट फीट में देखिए आठ, देखिए यहाँ से कहेंगे आठ चौक बत्तीस होता है, देखिए सॉरी इसे भाग कर लें बेटा आप, देखिए आठ से तो उनतीस बेटा, आठ तिया चौबीस होता है बेटा, कितना चौबीस, बचा कितना बेटा पाँच, और जीरो आएगा बेटा, तो आठ से भाग करेंगे आठ छंग कितना होता है अड़तालीस, तो ये छः बार कटेगा बेटा, सॉरी यहाँ कितना आएगा छः बार, तो छत्तीस दशमलव कितना आएगा दो पाँच बेटा, इसका इतने परसेंट का discount होगा। थोड़ा सा आप कर लीजिएगा अपने हिसाब से बेटा, तो छत्तीस दशमलव दो पाँच परसेंट का उसको अब discount देना चाहिए ताकि उसे पंद्रह परसेंट का, देखिए बीस परसेंट का लाभ ही रहे और पंद्रह परसेंट वस्तु कम में खरीदी जाए। कर सकते हैं, बड़ा अच्छा सवाल है बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं बेटा। एक अंकित मूल्य पर तीस परसेंट की छूट और बेटा बीस परसेंट और दस परसेंट की दो क्रमिक लगातार छूट के विक्रय मूल्य का अंतर कितना है, बहत्तर है। तो अंकित मूल्य ज्ञात करिए। बड़ा अच्छा सवाल है बेटा, इस तरह का सवाल सबसे ज्यादा आता है। तो आप बताइए अंकित मूल्य था बेटा, एमआरपी है बेटा, क्या है बेटा एमआरपी है। एमआरपी पे कितनी छूट है बेटा, तीस परसेंट की एक अकेली छूट है और एक छूट, दो छूट है लगातार, मगर उस पर कितनी है? बीस और दस। तो आपको देखने में तो ये तीस लगेगी बेटा, और यहाँ तीस है, यहाँ अकेली छूट है, यहाँ दो क्रमिक छूट है, एक के बाद एक। तो आपसे कहता है इन दोनों के विक्रय मूल्य का अंतर कितना है? बहत्तर रुपए। तो हम इसको एकल छूट बना लेंगे। एकल छूट कैसे बनाएंगे? तो दस और बीस तीस होता है, और तीस में से बेटा क्या घटा दो, बीस का दस परसेंट घटा दो, तो दो घटा दो, तो आप कहेंगे ये एकल छूट कितनी हो जाएगी? अट्ठाईस परसेंट। तो इसका मतलब इन दोनों छूट की जगह हम एक छूट लिख सकते हैं अट्ठाईस परसेंट। तो यहाँ देखने में बेटा तीस दिखता है, मगर छूट कितनी दी जाती है? अट्ठाईस परसेंट दी जाती है। मगर यहाँ कितनी है बेटा? तीस परसेंट। तो हम एमआरपी मान लें, एमआरपी कितना था? सौ, तो सौ पर कितना छोड़ा जाता है? तीस। तो सेलिंग प्राइस कितना होगा बेटा इसका? तो सत्तर होगा। इधर बेचा कितने का? सत्तर का। मगर इधर कितने का बेचा गया? इस वाले सेलिंग प्राइस का देखिए कितने का आएगा? बहत्तर का। तो आप बताइए दोनों में अंतर कितने का है सेलिंग प्राइस का? दो का। और सवाल में कितने का अंतर है बेटा? बहत्तर का। तो आप कहेंगे दो बराबर बहत्तर के, तो एक की वैल्यू कितनी आएगी बेटा? छत्तीस आएगी। और जब एक की वैल्यू छत्तीस आएगी तो आप बताइए सौ, सौ आपने माना था, तो आप कह सकते हैं एमआरपी कितना होगा? छत्तीस सौ होगा। और यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? दस परसेंट की छूट और क्रमिक रूप से बीस परसेंट की छूट। देखिए आपसे कहता है दस परसेंट की छूट और क्रमिक रूप से फिर बीस परसेंट की छूट कुल कितने परसेंट की छूट के बराबर है। इसका मतलब दो छूट है, पहली दस परसेंट की और फिर लगातार आगे एक बीस परसेंट की है। तो इनकी इक्विवेलेंट discount पूछ रहा है, दोनों का इक्विवेलेंट discount. तो निकालने के लिए आप फॉर्मूले का इस्तेमाल कर सकते हैं, A plus B minus A into B upon hundred. इससे आप दो छूट को एक छूट बना सकते हैं बेटा। तो आप मुझे बताओ यदि हम इसमें कहें तो दस और बीस कितना होता है? तीस और तीस, और देखिए इन दोनों की गुणा करेंगे दो सौ आएगा, और दो सौ को जब सौ से भाग करेंगे तो बीस आएगा। तो आप बताइए कितने परसेंट आएगा? अट्ठाईस परसेंट। तो इन दोनों की इक्विवेलेंट discount कितना होगा बेटा? अट्ठाईस परसेंट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं बेटा। देखिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है अगला। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, एक डीलर है, एक वस्तु को समान अंकित मूल्य पर तीन हजार रुपए की पेशकश करता है बेटा। देखिए सॉरी, दो डीलर एक वस्तु को समान अंकित मूल्य वाली कीमत कितनी है, तीन हजार पर पेशकश करता है। पहला वाला डीलर दस परसेंट और पंद्रह परसेंट की दो क्रमिक छूट देता है, पर दूसरा वाला डीलर जो है वो कहता है बीस और पाँच परसेंट की क्रमिक छूट देता है। तो अब कहता है वस्तु के विक्रय मूल्य का अंतर ज्ञात करिए। बड़ा अच्छा सवाल है बेटा। तो दो डीलर थे, पहला डीलर भी कितने रुपए की वस्तु है बेटा, उसके पास भी एमआरपी कितना है, तीन हज़ार। और दूसरे डीलर के पास भी वस्तु कितने की है? तीन हज़ार रुपए की है। ये दूसरा डीलर है, मगर वह discount देते हैं, ये भी दो देता है, मगर ये दो discount कितने के रूप में देता है? दस परसेंट और बेटा पंद्रह परसेंट। अब आगे कहता है इस ये कितने प्रकार की, देखिए दो discount देता है, मगर ये देता है बीस परसेंट और यहाँ पाँच परसेंट। तो ये भी पच्चीस परसेंट की छूट दिखाता है और ये भी पच्चीस परसेंट की छूट दिखाता है, मगर ये अलग अलग प्रकार से है और ये अलग प्रकार से है। तो आपसे पूछा है दोनों के प्रस्ताव में अंतर, विक्रय मूल्य का अंतर ज्ञात करिए बेटा। तो कुछ नहीं, बड़ा सिंपल सवाल है। तो आप बताओ इन दोनों की इक्विवेलेंट discount बना लें, बड़ा आसान है। अब बताओ या तो फॉर्मूले का इस्तेमाल कर लो या तो कह दो बीस और पाँच कितना होता है बेटा, पच्चीस, और पच्चीस में से इन दोनों की गुणा करिए बेटा कितना हो गया सौ, और सौ बटे सौ, तो सौ बटे सौ फॉर्मूला ये बेटा, ये सौ बटे सौ। तो आप कहेंगे इधर कितनी छूट दी जा रही है बेटा ये, इसका मतलब दुकानदार जो है बेटा इधर देखिएगा जो डीलर है इधर पच्चीस की नहीं दे रहा है, यहाँ छूट कितने की दे रहा है, चौबीस की। ऐसे इधर बेटा इधर भी फॉर्मूला लगा लेंगे, A plus B minus A into B upon hundred, इसका इस्तेमाल करेंगे और वैल्यू आप रखेंगे ऐसी लगा लो, दस और पाँच कितना होता है, दस और पंद्रह पच्चीस होता है। अब इन दोनों की गुणा करिए बेटा, डेढ़ सौ डेढ़ सौ को सौ से भाग करेंगे एक दशमलव पाँच आएगा। इसका मतलब दोनों की वैल्यू कितनी आएगी यहाँ पर, तेईस पाँच। तो इसका मतलब इधर पच्चीस परसेंट छूट नहीं दी जा रही, इधर दी जा रही है तेईस दशमलव पाँच जीरो और इधर चौबीस परसेंट की। तो दोनों की छूट का देखिएगा, अब मैं आपसे कहूं तो दोनों की छूट का बेटा आप बताइए यहाँ पर कितनी छूट दी गई बेटा, तेईस दशमलव पाँच जीरो और यहाँ चौबीस, तो दोनों का छूट का अंतर कितना है, तो आप कहेंगे पॉइंट फाइव जीरो, और यदि इसका अंतर निकाल दें तो यही सेलिंग प्राइस का अंतर आ जाएगा, नहीं आ जाएगा। ये किस पर निकाल दो बेटा, तीन हजार पर। तो तीन हजार पर मैं आपसे कहूं तीन हजार पर पॉइंट फाइव जीरो अब बटे हंड्रेड, तो देखिए अब फिर पॉइंट हटाएंगे फिर नीचे हंड्रेड आ जाएगा। अब मैं दो जीरो से ये दो जीरो काट सकता हूँ, इन दो जीरो से ये दो जीरो काट सकता हूँ, तो आप कहेंगे दोनों प्रकार की जो सेलिंग प्राइस है उन दोनों का अंतर कितना आएगा, पंद्रह रुपए का अंतर है। इन दोनों के विक्रय मूल्य का अंतर कितना होगा, पंद्रह रुपए, और यही आपका आंसर आ जाएगा। बड़ा अच्छा सवाल है। अगले क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं बेटा। देखिए आगे कहता है एक वस्तु का, देखिए एक वस्तु का क्रय मूल्य और अंकित मूल्य में अनुपात देखिए क्रम से कितना है बेटा, सात सौ बीस और नौ सौ रुपये, अनुपात नहीं है रियल मान है बेटा। जब इसे एक्स परसेंट की छूट पर बेचा जाता है तो लाभ फाइव एक्स अपॉन कितना बेटा, थ्री परसेंट होता है, तो एक्स का मान ज्ञात करिए। बड़ा अच्छा सवाल है बेटा। तो आप मुझे बताइए वस्तु का एमआरपी कितना है बेटा, एमआरपी बेटा, एमआरपी आपको दे रखा है कितना बेटा, नौ सौ रुपये।
अब आगे कहता है इसका कॉस्ट प्राइस बेटा सीपी बेटा कितने रुपए है बेटा, सात सौ बीस रुपए है। तो आप बताइए discount दिया गया है एक्स परसेंट बेटा, कितने परसेंट, और एक्स परसेंट discount देने के बाद क्या आता है, सेलिंग प्राइस आता है। अब मैं आपसे कहता हूं पहले एक्स परसेंट का मान निकाल लें, तो वो कहता है लाभ ऐसा दिखेगा, छूट देता है तो उसे लाभ कितना होता है बेटा, इसका लाभ किस पर होता है बेटा, सीपी पर होता है, तो कितना होता है फाइव एक्स बटे तीन परसेंट का लाभ होता है। अब बड़ा अच्छा सवाल बन जाता है, लाभ होता है किस पर बेटा, वो सीपी पर होता है, और discount किस पर दिया जाता है, एमआरपी पर। तो हम discount निकाल लें बेटा, जैसे discount निकालेंगे नौ सौ का कितने परसेंट, एक्स परसेंट, तो आपको साफ साफ नजर आएगा दो जीरो दो जीरो कट जाएंगे, तो discount कितना है नौ एक्स। ये छूट है बेटा रुपए में बेटा, ये परसेंटेज में ही। तो आप एक बात बताओ, जब एमआरपी पर छूट दे दी जाती तो सेलिंग प्राइस आ जाता है। तो यदि मैं आपसे कहूं सेलिंग प्राइस इधर कितना आएगा बेटा, तो आप कहेंगे नौ सौ माइनस के छूट, तो ये आपकी क्या है बेटा, सेलिंग प्राइस है। अब ऐसे इधर देखिए, यहाँ प्रॉफिट कितना होता है बेटा, तो हमने प्रॉफिट निकाला फाइव एक्स अपॉन थ्री और बटे कितना सौ के, जीरो से जीरो, पांच से काट दिए, पांच दूनी दस हो जाएगा। अब मैं आपसे कहता हूं तीन दूनी छह, छह से बाहर करेंगे, यहाँ कितना आएगा बारह एक्स। तो इस वाली वस्तु पर लाभ कितने का हो रहा है बेटा, तो आप जानते हैं जब सेल देखिए कॉस्ट प्राइस में प्रॉफिट जोड़ देते हैं तो वो सेलिंग प्राइस हो जाता है। तो हम यहाँ से भी क्या निकालें, सेलिंग प्राइस निकालें, तो कितना आएगा बेटा सात सौ बीस प्लस बारह एक्स। अब देखिए दो दोनों तरफ आपके पास सेलिंग प्राइस है, इधर भी सेलिंग प्राइस इधर भी सेलिंग प्राइस, दोनों को बराबर कर देंगे बेटा। तो आप बताइए नौ सौ माइनस के कितना आएगा नौ एक्स, और इधर कितना है बेटा सात सौ बीस प्लस के बारह एक्स। अब इसको इधर लेके जाएंगे बेटा और इस वाले को इधर लेके आएंगे, तो इधर कितना बचेगा बेटा आप बताइएगा, यहां घटाएंगे एक सौ अस्सी आएगा। कितना आएगा बेटा एक सौ अस्सी आएगा, क्योंकि उधर से आएगा घटेगा घट जाएगा बेटा, और जब इधर वाली वैल्यू उधर जुड़ेगी तो कितना आएगा इक्कीस एक्स आएगा। अब इसको नीचे ले आइए बेटा, एक सौ अस्सी बटे इक्कीस हो जाएगा और बराबर एक्स आ जाएगा। तो आप मुझे बताओ यदि हम इसे भाग करते हैं तीन से बेटा, तो ऊपर कितना आएगा बेटा साठ और बटे सात आ जाएगा। इसका मतलब हम x की वैल्यू साठ बटे सात कहेंगे, और यह सात से भाग कर दो, सात अट्ठे कितना होता है छप्पन होता है, बचा कितना चार और बटे सात, और यही आपका आंसर हो जाएगा आठ सही चार बटा सात, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। बड़ा अच्छा सवाल है, ध्यान से समझने की जरूर कोशिश करना बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, एक बिग मार्ट कार्ड से भुगतान करने पर पांच परसेंट की छूट दे रहा है बेटा, और दस परसेंट का लाभ अर्जित करने के लिए अंकित मूल्य लागत मूल्य से कितना अधिक होना चाहिए बेटा।
तो आप जानते हैं देखिए छूट कितनी है बेटा, पाँच परसेंट की बेटा, और लाभ कितने का है बेटा आपका। तो आप सीधा सीधा देखिएगा, सबसे पहले मैंने आपसे कहा जब प्रॉफिट भी दे रखा हो और discount भी दे रखा हो, तो ये क्या है discount और ये प्रॉफिट है। तो आपको मैं पीछे बता चुका हूं लाभ हानि में, तो दोनों में क्या कर सकते हैं बेटा, एमआरपी, एमआरपी और selling price, sorry cost price का रेशियो निकाल सकते हैं। तो यहाँ कॉस्ट प्राइस है, तो यहाँ क्या लिखेंगे सौ माइनस discount, और नीचे क्या आएगा बेटा सौ प्लस प्रॉफिट। और ये दोनों विपरीत होते हैं क्योंकि प्रॉफिट होता है बेटा किस पर, सीपी पर, और discount किस पर दिया जाता है एमआरपी, दोनों अपोजिट रहते हैं बेटा। तो अब देखिए दोनों का निकालेंगे तो discount कितना दिया था बेटा उसने, पाँच परसेंट का, तो पाँच परसेंट तो यहाँ पचानवे आ जाएगा। अब एक बात बताओ नीचे कितना प्रॉफिट है बेटा, टेन परसेंट, तो एक सौ दस आ जाएगा, और पाँच से भाग भी कर दें तो ऊपर कितना आएगा उन्नीस, और नीचे कितना आएगा बेटा बाईस। तो अब एक बात बताइए तो कितना अधिक है बेटा, ये क्या है इसका सीपी है और ये क्या है इसका एमआरपी है। तो आपको दिखाई देगा, तो आप बताइए उन्नीस से कितना लिखा है बेटा, बाईस लिखा है, तो आप बताओ कितना ज्यादा है, तीन, कितना ज्यादा है तीन बेटा, किससे, लागत से, तो लागत कितना है बेटा उन्नीस, और गुणा परसेंटेज निकालने के लिए सौ का इस्तेमाल करते हैं, तो यही आपका परसेंटेज आ जाएगी बेटा, तो तीन सौ बटे उन्नीस आपका आंसर आ जाएगा। अब इसे भाग करिए बेटा, तो देखिएगा उन्नीस से जब हम तीन सौ देखिएगा उन्नीस है तो उन्नीस देखिएगा ना उन्नीस होता है, बचा कितना यहाँ पर एक और यहाँ एक है। अब बताइए अब मैं आपसे कहूँ कितनी बार जाएगा, उन्नीस छक्का एक सौ चौदह हो जाएगा, छह बार नहीं जाएगा पांच बार, उन्नीस पंजे कितना होगा पचानवे होगा बेटा, तो पांच और यहाँ कितना बचेगा बेटा एक, तो पंद्रह। तो आप बताइए कितना आंसर आएगा आपका, पंद्रह सही, सॉरी यहाँ पांच है बेटा। तो अब मैं आपसे कहूंगा देखिएगा यहाँ कितना था जीरो था, और यहाँ कितना था बेटा एक था, तो आप कहेंगे पंद्रह सही, कितना सही पंद्रह सही पाँच बटे उन्नीस परसेंट आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बेटा, यही आपका आंसर आ जाएगा बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, एक डीलर अपने सामान को लागत मूल्य से चालीस परसेंट अधिक अंकित करता है और बीस परसेंट की छूट देता है। तो, <coughs> तो आपसे मैं कहूं कॉस्ट प्राइस से कितना अधिक अंकित करता है बेटा एमआरपी, एमआरपी जो है वो कितना अधिक अंकित करता है चालीस परसेंट, तो ये सौ का है तो ये पक्का कितने का दिखाया गया है एक सौ चालीस का, मगर discount कितना देता है बीस परसेंट। तो आप जानते हैं discount देने के बाद सेलिंग प्राइस आता है, तो एक सौ चालीस गुणा अस्सी और बटे सौ होता है। तो आप बताइए कितना आएगा बेटा, अब मैं आपसे कहूं कितना आएगा आपका यहाँ पर बेटा, अब आठ चौक बत्तीस होता है, बत्तीस का कितना आएगा बेटा दो और आठ तीन ग्यारह, तो एक सौ बारह होता है, तो कितने परसेंट का है बेटा बारह परसेंट का प्रॉफिट होता है, और यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं बेटा। देखिए सवाल में क्या कहता है, किसी वस्तु पर 35% की छूट और किसी अन्य वस्तु पर 15% की छूट समान है, तो दो वस्तु है बेटा। तब एक बात बताइए, पहली वस्तु है वो कितने वस्तु, अपनी वस्तु, ये फर्स्ट वस्तु है बेटा, एक वस्तु है अपनी दूसरी वस्तु, इस पर कितने परसेंट की छूट, 15% की, और पहली पर कितनी है, 35% की छूट, और दोनों क्या है, समान है, तो छूट समान है बेटा, सेलिंग प्राइस समान नहीं है। तो आप यहाँ ध्यान रखिए 35% पहली का बेटा छूट है बेटा, और इधर भी कितना, सेकंड का कितने परसेंट, 15%, दोनों बराबर हैं। तो अब देखिए 5 से भाग करिए, 5 दिया 15 और 5 सत्ते 35, तो पहली गुणा 7, दूसरी संख्या कितना, 3 के। अब 3 के बेटा इसको इधर ले आइए बेटा, फर्स्ट अपॉन क्या सेकंड, और बराबर कितना आएगा, थ्री बटे सेवन। तो जिस, जिस भी नंबर्स का, जिस भी संख्या का रेशियो कितना हो, थ्री बाई सेवन हो बेटा, थ्री बाई सेवन हो। तो अब एक बात बताइए बेटा, यहाँ से मैं आपसे कहूँ तो 0 से 0, तो यहाँ देखिए 2 से काटेंगे 3 और यहाँ 7, तो यही अनुपात तीन अनुपात सात होगा। तो आप कह सकते हैं यही इसका आंसर हो जाएगा, सी ऑप्शन बड़ा करेक्ट आंसर हो जाएगा बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, यदि एक किताब की कीमत 800 रुपए है और उस पर 10% और 12% की छूट के साथ, देखिए तो आपसे कहता है विज्ञापित मूल्य ज्ञात करिए। तो एक किताब की कीमत कितनी थी, 800 रुपए थी। तो अब मैं आपसे कहूं 800 रुपए थी है बेटा, और वह छूट लाभ कितना, 10% और 12% की छूट के साथ बेची जाती है। अब एक बात बताओ, मैंने आपसे ये कहा है जब लाभ दे और बेटा discount दे बेटा, तो आप कहेंगे इन दोनों का रेशियो निकाल सकते हैं, तो सीपी अपॉन एमआरपी बेटा। तो आप बताइए क्या रेशियो होता है, 100 माइनस के discount upon 100 plus profit बेटा। तो आप एक बात बताइए, प्रॉफिट कितने का है, 10% का, तो आप कहेंगे 110 नीचे आ जाएगा, और discount कितने का है, 12 का, तो 88 आ जाएगा बेटा। तो दोनों को हम भाग कर दें, 2 से तो 4 44 ऊपर आ जाएगा और नीचे क्या आ जाएगा, 55 आ जाएगा। इसका मतलब एमआरपी कितनी हो बेटा, 55 हो, तो कॉस्ट प्राइस कितना होगा, 44 होगा। तो आप एक बात बताइए, आपको दिया क्या है बेटा, आपकी कीमत दे रखी, वस्तु की कीमत और एमआरपी पूछी है बेटा, तो 44 बराबर कितने के, 800 के। तो अब मैं आपसे कहूँ 4 से काट दीजिएगा तो यहाँ 11 आएगा और यहाँ वैल्यू कितनी जाएगी बेटा, 200 आ जाएगी। और एमआरपी देखिए 55 थी तो 5 से गुणा कर दो तो ये क्या जाएगी बेटा, एमआरपी आ जाएगी आपकी। तो 5 से गुणा इधर कर देंगे तो आप कहेंगे इधर 55 आ जाएगा और इधर आपका 1000 आ जाएगा, और यही करेक्ट आंसर हो जाएगा बेटा। यही पूछा गया क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है 20 परसेंट, पैंतीस परसेंट और 10 परसेंट के तीन क्रमागत छूट को एकल छूट में इक्विवेलेंट discount निकालना है बेटा। पहला 20 परसेंट था, फिर 35 परसेंट है, फिर 10 परसेंट है। तो हम कहेंगे इसका रेशियो कितना होगा, पाँच से भाग कर दीजिएगा या बीस से ही, एक बटा पाँच और पाँच सत्ते पैंतीस और बेटा नीचे बीस आ जाएगा और इसका कितना है, एक बटा दस आएगा। तो हम इसको यहाँ लिख सकते हैं बेटा एमआरपी, बेटा एमआरपी पे तो discount दिया जाता है और फिर क्या आता है बेटा आपका सेलिंग प्राइस आता है बेटा। तो आप बताइए पाँच रुपए की वस्तु कितने की छूट पर गई, एक की, तो बिकी कितने की, चार की, और बीस की वस्तु सात के छूट पर गई तो बिकी कितने की, तेरह की बेटा, और दस की वस्तु बिकी है बेटा एक की छूट पर तो नौ की बिकी है बेटा। चार से भाग कर सकते हैं, चार पंजे बीस होता है, तो अब पाँच पंजे पच्चीस और पच्चीस गुणा करेंगे तो कितना आएगा, ढाई सौ। तो हम कह सकते हैं टोटल एमआरपी कितना है, ढाई सौ। अब देखिए तेरह नंबर कितना होता है बेटा, एक सौ सत्रह होता है। तो अब बताइए टोटल एसपी कितना है बेटा, एक सौ सत्रह, और एमआरपी कितना है बेटा, दो सौ पचास बेटा। अब इसे घटाएंगे तो जीरो में से देखिए यहाँ जाएगा कैरी तो तीन आएगा और यहाँ चार, चार में से एक गया बेटा तीन, और यहाँ कितना बचा बेटा तो एक। इसका मतलब छूट कितने की है बेटा, एक सौ तैंतीस की, और एक सौ तैंतीस की छूट कितने पर है, ढाई सौ पर, और गुणा परसेंटेज निकालने के लिए हम सौ का इस्तेमाल करते हैं। तो देखिए जीरो से जीरो कट जाएगा, पाँच पंजे पच्चीस होता है और पाँच दूनी दस होता है, तो ऊपर गुणा कितनी आएगी बेटा, दो सौ छियासठ, और छियासठ बटे पाँच, पाँच से भाग करिए बेटा, तो आप बताइए पाँच पंजे क्या होता है, पच्चीस होता है, तो पाँच तिया कितना होगा बेटा, पंद्रह होगा, और पाँच दूनी दस होगा। तो हम कह सकते हैं कि इनका इक्विवेलेंट discount कितना होगा, तिरपन पॉइंट टू आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं बेटा। एक व्यापारी अपने माल का विक्रय मूल्य क्रय मूल्य से बयालीस परसेंट अधिक अंकित करता है और वह अपना माल अंकित मूल्य पर पंद्रह परसेंट छूट देकर बेचता है, तो उसका लाभ परसेंट बेटा। तो इस तरह के क्वेश्चन बहुत आते हैं बेटा। तो आप बताइए कॉस्ट प्राइस से वो कितना अधिक अंकित करता है बेटा, क्रय मूल्य से बयालीस परसेंट अधिक अंकित करता है, तो बयालीस परसेंट, तो मान लीजिए कि सौ का था तो बयालीस परसेंट अधिक अंकित करेगा तो एमआरपी कितना होगा बेटा उसका, एक सौ बयालीस हो जाएगा। अब discount कितना देगा बेटा, पंद्रह परसेंट की छूट देगा बेटा। तो आपसे बताइए पंद्रह परसेंट की इस पर छूट दी है बेटा, तब एक बात बताइए पंद्रह परसेंट की छूट देंगे तो सेलिंग प्राइस छूट देने के बाद क्या आता है बेटा, सेलिंग प्राइस आता है। तो अब एक बात बताओ, या तो पंद्रह परसेंट की छूट निकाल लो, डायरेक्ट रुपए में छूट निकालो ना, दिक्कत पंद्रह दूनी तीस होगा। अब पंद्रह चौका साठ, साठ और बेटा तीन कितना हो गया, तिरसठ हो गया, और पंद्रह का ना पंद्रह बेटा, अब पंद्रह में हम जब छह जोड़ेंगे तो इक्कीस होगा। इसका मतलब इक्कीस रुपये तीस पैसे की छूट आई है। तो इक्कीस रुपये तीस पैसे जब घटाएंगे इसमें तो हमने रुपये में छूट निकाल ली है बेटा। तो इसमें से घटाइए, यहाँ क्या आएगा पॉइंट सेवन जीरो, और यहाँ कितना आएगा दो, दो में एक में से एक गया जीरो आ जाएगा। अब यहाँ बताइए बेटा, यहाँ दो में से दो गए दो, और यहाँ क्या है एक आ जाएगा बेटा। इसका मतलब छूट देने के बाद वो वस्तु कितने की बिकी है, एक सौ बीस दशमलव सात जीरो की बिकी है। तो आप बताइए प्रॉफिट कितने का होगा, लाभ बेटा। तो लाभ आपको दिखेगा जो सौ से होता है वही तो लाभ होता है। तो अब तुमसे क्या पूछा है, निकटतम, तो आप कहेंगे बीस, बीस दशमलव सात जीरो इतने का प्रॉफिट है, मगर इतना नहीं दे रखा है, तो इसके आंसर जो समथिंग मारेंगे इक्कीस परसेंट करेक्ट आंसर मार देंगे, क्योंकि ये इक्कीस के समथिंग जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा आपका, वो कहता है तीस परसेंट और बीस परसेंट की दो क्रमिक छूट किस एकल छूट के बराबर होगी। तीस परसेंट और बीस परसेंट, और जब दो छूट है ना बेटा, दो छूट दे रखी है तो उसको एकल छूट भी बना सकते हैं बेटा। किस तरह से, फॉर्मूले से बेटा, ये केवल दो छूट के लिए लगेगा, A into B upon hundred बेटा। तो आप बताइए परसेंटेज बनाएंगे तो यहाँ कितना आएगा बेटा, पचास। अब इन दोनों की गुणा करेंगे तो छह सौ आएगा, और छह सौ बटे क्या हो जाएगा सौ। तो आप बताइए कितना आंसर आएगा बेटा, चौवालीस परसेंट इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा बेटा। तो यही इसका करेक्ट क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, उन्नीस सौ चालीस रुपए रुपए के अंकित मूल्य वाली एक वस्तु को पंद्रह परसेंट की छूट पर बेचा जाता है। तो कहता है वस्तु किस मूल्य पर बेची गई बेटा, उन्नीस सौ चालीस क्या है बेटा उसका एमआरपी है, क्या है बेटा उसका एमआरपी है, और छूट कितने की दी गई, पंद्रह परसेंट की। या तो पंद्रह परसेंट निकाल लो या बेटा पिचासी परसेंट निकाल लीजिएगा। तो अब मैं आपसे कहूं देखिए पंद्रह परसेंट निकाल लीजिएगा, आसान होता है बेटा छूट बेटा। तो ये आप क्या निकाल रहे हैं, छूट निकाल रहे हैं, और वो भी काय में बेटा, रुपए में। तो आप बताओ जीरो से जीरो कटेगा, पांच तिया कितना होता है पंद्रह, और पांच दूनी दस होता है, और दो से हम इसे भाग कर दें तो दो नम कितना होगा अट्ठारह, और दो सत्ते चौदह, और गुणा तीन होगा। तो आप बताइए सात तिया इक्कीस होगा, सात तिया इक्कीस हो जाएगा। अब देखिए नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस दो उनतीस हो जाएगा। तो इसका मतलब हम कह सकते हैं कि रुपए में छूट कितनी है बेटा, छूट जो है आपकी बेटा दो सौ इक्यानवे रुपए की है। तो आप दो सौ इक्यानवे इसमें से घटा दो, तो क्योंकि एमआरपी में से एमआरपी में से यदि मैं discount घटा दूं तो आपका जो आएगा वो सेलिंग प्राइस ही तो आ जाएगा। तो अब बताइए एमआरपी कितना है, 1940, और 40 में से दो सौ इक्यानवे घटा देंगे तो अब वैल्यू कितनी आएगी बेटा, यहाँ कितना आएगा, 10 में से नौ, आठ गए नौ, अब बताइए यहाँ कितना बचा, चार, तीन बचा, तीन में से बेटा जाएंगे तो चार आएगा, और यहाँ बचेगा बेटा अट्ठारह, तो ये सोलह, तो आप कह सकते हैं वैल्यू कितनी आएगी सोलह सौ उनचास की बेटा, सोलह सौ उनचास आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की आगे बढ़ते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, अड़तीस सौ रुपए के अंकित मूल्य वाली एक वस्तु को बाईस परसेंट छूट देने के बाद चौंतीस सौ छियानवे रुपए में बेचा जाता है। तो आप बताइए एमआरपी कितना था बेटा इसका, अड़तीस सौ रुपये बेटा एमआरपी, और इसको बेचा कितने में जाता है, सेलिंग प्राइस बेटा कितने का है बेटा, चौंतीस सौ छियानवे रुपये बेटा। तो इसके बीच में क्या है, discount है। तो अब मैं आपसे कहूँ discount निकालें हम रुपए में, तो दस में से चार गए, दस में सॉरी छह गए, चार बचा। अब यहाँ नौ, नौ में से नौ जाएंगे, यहाँ क्या आएगा, जीरो आएगा। अब यहाँ बचा सात, सात में से बेटा चार जाएंगे तो तीन आएगा। तो इसका मतलब हमारी छूट कितने की है, तीन सौ चार की। अब तीन सौ चार की छूट किस पर है बेटा, अड़तीस सौ पर, और गुणा परसेंटेज निकालने के लिए दो जीरो का इस्तेमाल करेंगे। तो आप कह सकते हैं कि जो आपकी जो वैल्यू आई है बेटा तीन सौ चार बटे अड़तीस आई है, और यही परसेंटेज हमारे से आपको पूरा चाहिए बेटा यहाँ पर। तो आप कहेंगे अड़तीस से हम भाग कर दें बेटा, तो आप मुझे बताइए अड़तीस से जब भाग करेंगे कितनी बार जाएगा, तो आप कहेंगे सात बार, आठ बार, तो आठ या चौबीस ज्यादा हो जाएगा। सात बार भाग करके देखते हैं बेटा, सात अट्ठे छप्पन होता है, पांच होगा, सात तिया इक्कीस और इक्कीस बेटा, इक्कीस और पांच कितना होता है बेटा, छब्बीस होता है। तो यहाँ कितना बचा आठ, और यहाँ आपकी वैल्यू कितनी बचेगी बेटा, यहाँ नौ, तो तीन आएगा। इसका मतलब ये प्रॉपर पूरा किससे कट सकता है बेटा, आठ बार कट जाएगा। इसका मतलब ये इससे पूरी वैल्यू कितनी बार कट जाएगी बेटा, आठ बार, क्योंकि यहाँ पर कितना है बेटा, क्योंकि आठ है बेटा, तो यह कितनी बार जाएगा, छह, आठ बार बेटा। तो ये आपका करेक्ट आंसर कितना हो जाएगा इसका, आठ परसेंट इसका हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा आपका, दस परसेंट, पंद्रह परसेंट और बीस परसेंट की क्रमिक छूट के समतुल्य एकल छूट ज्ञात करिए बेटा। तो इस तरह के क्वेश्चन आपको पता है बहुत ज्यादा आए हैं। पहला बताइए दस परसेंट बेटा, और दूसरा है पंद्रह परसेंट, और तीसरा है बेटा बीस परसेंट। तो अब इसको हम देखिए एकल छूट बनाएंगे तो इसका रेशियो क्या आएगा, वन अपॉन टेन, और इसका आएगा थ्री अपॉन ट्वेंटी, और इसका आएगा बेटा वन अपॉन फाइव। अब मैं आपसे कहूं यदि एमआरपी कितना है बेटा उसका दस था, तो दस पर एक छोड़ दिया तो नौ का लिया बेटा, तो बीस से बेटा तीन छोड़ा तो सत्रह तो लिया होगा, और पांच का सामान कितने में बिका? चार का, तो ये क्या है इसका सेलिंग प्राइस है बेटा। अब मैं आपसे कह सकता हूं इसे चार से भाग कर दिए पांच बार जाएगा, इधर क्या बचेगा? पांच पंजे पच्चीस, और पच्चीस की गुणा दस से करेंगे बेटा तो दो सौ पचास आएगा। आप जानते हैं इधर कितना आएगा, देखिए सत्रह नंबर कितना होता है, एक सौ तिरपन होता है बेटा। अब बताइए टोटल एमआरपी कितना है बेटा उसका, टोटल एमआरपी है ढाई सौ, और टोटल सेलिंग प्राइस कितना है बेटा उसका, एक सौ तिरपन। तो अब यहाँ भाग घटाएंगे बेटा तो दस में से तीन गए सात आएगा, यहाँ कितना बचा बेटा चार, अब यहाँ नौ, इसका मतलब छूट कितनी है नाइन्टी सेवन रुपए की। और छूट कितने पे दी जाती है एमआरपी पर, तो एमआरपी इसका कितना है ढाई सौ है बेटा, गुणा सौ बेटा, जीरो से जीरो काट देंगे। अब एक बात बताओ, पांच से काटिए, पांच पंजे पच्चीस होता है, पांच दूनी दस होगा बेटा, ऊपर क्या आएगा बेटा चौदह। अब देखिए अट्ठारह एक उन्नीस और बट्टे कितना है पांच, तो अब मैं पांच से भाग करूं, पांच तिया कितना होता है बेटा पंद्रह, तो कितनी बार गया तीन बार, तीन बार एक ही ऑप्शन में देखिए दो बार है बेटा, पांच तिया पंद्रह, बचा कितना बेटा चार, पांच अट्ठे चालीस, इसका मतलब आपका जो आएगा अड़तीस दशमलव आठ जीरो बेटा, यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस तरह के सवाल तो काफी आ चुके हैं, आप कर भी सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक वस्तु को उसके अंकित मूल्य पर प्रत्येक कितने परसेंट की छूट, पच्चीस परसेंट की दो क्रमांक छूट पर कितने में बेचा जाता है, आठ सौ चौसठ रुपए में बेचा जाता है। तो आप कहेंगे वस्तु पर दी गई छूट ज्ञात करिए। तो अब एक बात बताइए, सवाल में पढ़ना है बेटा, तो आपसे कहता है एक वस्तु को उसके अंकित मूल्य पर प्रत्येक पच्चीस परसेंट की दो क्रमिक छूट, देखिए दो क्रमिक समान छूट के बाद कितने में बेचा जाता है, आठ हजार सॉरी आठ सौ चौसठ में बेचा जाता है। तो वस्तु पर दी गई छूट ज्ञात करनी, तो वस्तु पर दी गई छूट ज्ञात करनी, तो छूट कितने पर दी जाती है एमआरपी पर बेटा। तो एमआरपी पर कितना छोड़ा गया बेटा उसको, और तो बन क्या जाता है सेलिंग प्राइस बन जाता है बेटा। तो अब एक बात बताइए, यदि मैं आपसे कहूं पच्चीस परसेंट की छूट दी गई तो पच्चीस परसेंट का रेशियो कितना होता है वन बाई फोर, तो फोर से कितने का बिका होगा थ्री का, फिर फोर से कितने का बिका होगा थ्री का। तो आप बताइए कितना आएगा, चार चौक सोलह और तीन तिया नौ। तो आप बताओ छूट कितनी है मेरे हिसाब से बेटा, तो आठ। देखिए आप बताइए सोलह का रुपए का सामान नौ पर जाता है, तो अब मैं आपसे कहूंगा तो सात रुपए की छूट आएगी नहीं आएगी, मेरे हिसाब से सात की छूट है। तो बिका कितने का है नौ का, सवाल में कितने का बिका है बेटा आठ सौ चौसठ का। तो देखिएगा मेरे हिसाब से सेलिंग प्राइस नौ है और सवाल में दे रखा है आठ सौ चौसठ बेटा। इसको इससे हम भाग करेंगे तो देखिए नौ नम इक्यासी होता है बेटा, बचा कितना? पाँच, और नौ छंग चौवन होता है, तो एक की वैल्यू कितनी है बेटा? छियानवे। एक की वैल्यू छियानवे, तो छूट पूछी है बेटा, छूट कितनी दी? सात की, तो सात की वैल्यू निकाल दो बेटा। तो आप कहेंगे छूट पूछा है बेटा, एमआरपी नहीं पूछा है, तो एक की वैल्यू कितनी थी बेटा? 96, तो यदि मैं सात की वैल्यू निकाल दूं तो वो छूट आ जाएगी 96 गुणा सात बेटा। अब मैं आपसे कहूं सात छंग बयालीस होता है तो बेटा चार और सात नम तिरसठ, और तिरसठ में चार जोड़ेंगे तो बेटा कितना आएगा? सड़सठ हो जाएगा, तो छह सौ बहत्तर, और यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, लक्षिता ने 25% की छूट पर एक सोफा सेट खरीदा, उसकी गणना के अनुसार उसने देखा कि यदि उसे छूट नहीं दी गई होती तो उस सोफे सेट के लिए उसे कितने रुपए अधिक देने पड़ते? बाईस हजार चार सौ रुपए देने पड़ते, अधिक भुगतान करना पड़ता। तो लक्षिता ने सोफा सेट के लिए कितना भुगतान किया? तो अब एक बात बताइए, तो लक्षिता ने एक एमआरपी पर क्या लिया बेटा? discount लिया, तभी तो बेटा देखिए ये दुकानदार के हिसाब से सेलिंग प्राइस होता है, मगर जो खरीद रहा है उसके लिए क्या होगा? कॉस्ट प्राइस। मगर लक्षिता ने तो खरीदा है तो उसको कॉस्ट प्राइस बोला जाएगा। तो अब एक बात बताइएगा बेटा, तो मैं आपसे कहूं देखिए कितने परसेंट की छूट पर बेटा? 25% की, तो एक बटा चार कह सकते हैं। तो चार का सामान तो लक्षिता के लिए कितने रुपए का था? तीन का। यदि वह छूट ना मिलती तो वह तो चार का मिलता, तो आप कहेंगे छूट मिलेगी तो तीन का मिलेगा, छूट ना मिलेगी तो कितने का मिलेगा? चार का। तो दोनों का अंतर कितना है बेटा आपके हिसाब से? एक का। और सवाल में कितने का दे रखा है? बाईस हजार चार सौ बेटा। तो एक का मान बाईस हजार चार सौ है। तो आपसे पूछा गया है लक्षिता ने सोफा के लिए कितने रुपए भुगतान किया, तो तीन का भुगतान किया, तो तीन से इधर गुणा कर देंगे, तो तीन से इधर गुणा कर देंगे बेटा। तो जब तीन से गुणा करेंगे बेटा इधर तो आप पता चलेगा जीरो तीन चौक बारह, तीन दूनी छह एक सात, और यहाँ कितना आ जाएगा बेटा? तीन दूनी छह। तो आप बताइए कितना? सड़सठ हजार दो सौ रुपये। यही इसका आंसर आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, देखिएगा महिमा ने 20% और 12% की क्रमिक छूट के साथ सात सौ बयानवे रुपए में एक साड़ी खरीदी बेटा। तो आपने कहा कोई साड़ी का एमआरपी होगा तभी तो छूट प्राप्त होगी बेटा, तभी तो कोई वस्तु बिकेगी सेलिंग प्राइस, मगर दो छूट है 20% की बेटा। तो आप बताइए पहले 20% की छूट है, फिर 15% की छूट, सॉरी 12% की छूट है बेटा, 12% की छूट है। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं? वन अपॉन फाइव, और इसको हम लिख सकते हैं थ्री अपॉन कितना बेटा? ट्वेंटी फाइव बेटा। इसका मतलब पहली छूट दी गई है पांच पर एक की बेटा, तो पांच रुपए की थी तो एक की छूट तो चार की भी की होगी। फिर पच्चीस से बेटा कितने की छूट दी गई बेटा? तीन की, तो बाईस की बिकी होगी। ऐसी तो कहता है पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस होता है और यहाँ कितना आएगा? अट्ठासी आ जाएगा। तो हम कह सकते हैं कि एक सौ पच्चीस रुपए का सामान अट्ठासी का बिकता है बेटा, मगर मेरे हिसाब से अट्ठासी है, सवाल में कितना है बेटा? सात सौ बयानवे है। तो अब इसको इससे भाग करेंगे, एक की वैल्यू कितनी आएगी? चार आएगी, सॉरी नौ बेटा, एक की वैल्यू कितनी आएगी? नौ बार कटेगा, नौ आ जाएगा। और अब इसकी गुणा एक सौ पच्चीस गुणा नौ करेंगे तो वैल्यू कितनी आएगी? पाँच नम पैंतालीस होता है। अब देखिए नौ दो नहीं अट्ठारह, चार बाईस होगा और नौ दो ग्यारह होगा, तो आपकी वैल्यू कितनी आ जाएगी बेटा? ग्यारह सौ पच्चीस, और यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बेटा। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, एक विक्रेता किसी वस्तु पर दस परसेंट, बीस परसेंट और तीस परसेंट की क्रमिक छूट देता है। तो आप बताइए दस परसेंट और आपकी बीस परसेंट और तीस परसेंट की क्रमिक छूट देता है बेटा। तो आप बताइए इसको हम क्या लिख सकते हैं? एक बटा दस, इसको हम लिख सकते हैं बेटा एक बटा पाँच और इसको हम लिख सकते हैं तीन बटा दस, क्योंकि हमने ये परसेंटेज हटा लिया बेटा। तो आप बताइए एमआरपी कितना था? दस था, दस की वस्तु एक की छूट पर बिकी तो नौ की, फिर पांच की वस्तु एक की छूट पर तो चार की, फिर बताइए और दस की वस्तु कितने की बेटा? यहाँ दस था बेटा, कभी एक सौ दस लिख लें। तो एक बात बताइए दस की वस्तु सात की बिकी होगी, ये क्या है बेटा? उसका एमआरपी है और ये उन सबका सेलिंग प्राइस है बेटा। तो मैं आपसे कहूँ काट सकते हैं दो बार और यहाँ पांच बार कट जाएगा, इस दो से इसे काट सकते हैं पांच बार, पांच पंजे पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस होता है। तो इसका मतलब टोटल एमआरपी हमारे हिसाब से एमआरपी कितना है बेटा? एक सौ पच्चीस है और यहाँ देखिएगा नौ सत्ते तिरसठ, तो टोटल एसपी कितना है? तिरसठ का है। तो discount तो इनके बीच में ही है, तो इन दोनों घटाएंगे बेटा कितना आएगा बेटा? घटाएंगे बासठ आएगा। तो बासठ रुपए का discount है किसके अनुसार? एक सौ पच्चीस का गुणा सौ बेटा, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस है, पच्चीस चौका सौ। अब गुणा कर दीजिएगा बेटा आगे, आठ और चौबीस और बटे कितने के? पाँच के, पाँच से भाग करेंगे बेटा, देखिएगा पाँच चौक बीस और देखिए पाँच चौक बीस और पाँच नम पैंतालीस और पाँच छंग तीस हो जाएगा। तो आप कहेंगे कितना discount आएगा बेटा? उनचास पॉइंट छः हो जाएगा और यही आपका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं बेटा। देखिए बीस रुपए की एमआरपी के साथ एक कैच कोला तीन सौ एम एल हाइपर मार्केट में बीस दो खरीद पर एक मुफ्त ऑफर के साथ बेचा जाता है बेटा। ऑफर के साथ हाइपर मार्केट कितने परसेंट का छूट देता है? तो आप बताइए कितने रुपए का था बेटा? बीस का। इससे कोई इंपॉर्टेंट नहीं, आप कितने रुपए का मान लीजिएगा, परसेंटेज छूट बतानी है। तो आपने बताया दो खरीदो एक मुफ्त है बेटा।
तो इसका मतलब दो खरीदोगे तभी तो एक मुफ्त मुफ्त है। तो इसका मतलब आपको वस्तु कितनी दी जा रही है? तीन। तीन में से पैसे कितने के लिए जा रहे हैं? दो के। तो एक मुफ्त है बेटा, चाहे वो कितने रुपए का भी मान लीजिएगा, परसेंटेज में कोई फर्क नहीं पड़ेगा बेटा। तो अब एक बात बताइए बेटा, तो छूट कितने की है? एक की कितने पर? तीन पर। और परसेंटेज निकालने के लिए गुणा, तो ये आप निकाल ले हैं परसेंट discount बेटा, तो कितना आएगा? तैंतीस सही, तैंतीस सही एक बटा तीन या तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंट का discount होगा और यही आपका आंसर हो जाएगा। आज की वीडियो में आपके लिए इतने ही क्वेश्चन थे बेटा, अगली वीडियो में मुलाकात होगी, ठीक है।